तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं big bash league 2022 and 23 match number qualifier. दोस्तों ये जो मैच है ना Perth Scorchers versus Sydney Sixers के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे पिछले बिग बैश लीग की बात करें ना तो तब भी जो Qualifier Match हुआ था ना वो Perth Scorchers versus Sydney Sixers के बीच में खेला गया था और उस मैच को जो पर्थ की टीम थी ना सिडनी सिक्सर्स को हराया और बोला साइड हो यार, मेरे को फाइनल में जाना, और खुद फाइनल में पहुंच गया था। तो दोस्तों फिर से वही टीम है, वही मैच, बस साल जो है ना वो नया है, तारीख अलग है, दिन अलग है। तो क्या दोस्तों पर्थ स्कॉचर्स फिर से पिछले साल की तरह इस बारी सिडनी सिक्सर्स के ऊपर मैदान फतेह करेगा और बोलेगा भाई साहब क्वालीफायर में मुझे हराना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है सिडनी सिक्सर्स तुम्हारे लिए। या फिर दोस्तों इस बारी जो सिडनी सिक्सर्स की टीम है ना ये बदलेगा कहानी, बोलेगा अब वक्त अलग है, टाइम अलग है, साल अलग है, हम नई तारीख लिखेंगे अपनी जीत के साथ, पिछले क्वालिफायर हार का बदला इस साल हम लेंगे। वैसे अगर हम बात करें इस सीजन जो इनके बीच में दो मैच खेला गया ना, दोनों ही टीमों ने एक एक मैच अपने नाम पे किया। मतलब इस सीजन जो इन दोनों टीमों की लड़ाई रही है अभी तक वो तो बराबरी की रही है भाई साहब। लेकिन ये जो Qualifier Match है ना ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच है, क्योंकि जो टीम जीतेगी वो तो सीधा फाइनल में पहुंच जाएगी और जो टीम हारेगी यहाँ पे उसको नॉकआउट मैच खेलना पड़ेगा। तो दोनों टीमें कहेंगी ना जी पहले जीतते हैं, सीधा फाइनल की टिकट पक्की करते हैं, फिर वहाँ से बैठ के आराम से देखेंगे अरे वो हारा वो जीता, कौन आएगा मेरे से खेलने। तो भाई लोग आप भी तो ये जानना चाहते हैं ये जो मैच होगा कौन सी टीम करेगी अपने नाम, जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। सबसे पहले हम जानते हैं हेड टू हेड जब ये दोनों टीमें इससे पहले आमने सामने आई हैं तब कौन सी टीम किसको दी है ज़्यादा बारी मात। तो अभी तक इनके बीच में 26 मैच खेला गया, जिसमें से पर्थ स्कॉचर्स ने 11 मैच जीता, सिडनी सिक्सर्स ने जीते 10। अगर हम यहाँ पे देखें जो पर्थ स्कॉचर्स की टीम है ना उसने ज़्यादा बारी मात दी है किसको, सिडनी सिक्सर्स को। जनवरी के महीने में इनके बीच में 16 मैच खेला गया, जिसमें से 11 मैच जीता पर्थ स्कॉचर्स ने, 5 मैच जीता सिडनी सिक्सर्स ने। यानी जो जनवरी का महीना होता है यहाँ पर भी जो पर्थ स्कॉचर्स की टीम है ना वो भारी पड़ती है सिडनी सिक्सर्स के ऊपर। सैटरडे के दिन इनके बीच में 8 मैच खेला गया और दोनों ही टीमों ने 4-4 मैच अपने नाम पे किया। अगर हम यहाँ पे देखें तो जो मामला है वो तो बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो पर्थ स्कॉचर्स ने चार मैच जीता और सिडनी सिक्सर्स ने जीता बस एक। और तेरी भाई साहब अगर हम यहाँ पे लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें ना तो जो सिडनी सिक्सर्स की टीम है भाई कैसे करें इनके सामने, ये हम जब भी जाते हैं ये मेरे को मैच हरा देते हैं। मतलब लास्ट के पांच मुकाबलों में बस मुझे एक मैच जीतने दिया और चार मैच खुद जीत लिया, ये तो बड़ी नाइंसाफी है भाई साहब, ऐसे कैसे चलेगा काम। ऐसा करते हैं ना अब बैक टू बैक इनको मैच हराते हैं और सभी हारों का एक एक करके बदला लेते हैं। हार का बदला हार से लिया जाएगा, मतलब उनको हार थमाई जाएगी, सिडनी सिक्सर मैच जीतेगा। वहीं पर्थ स्कॉचर्स सोचेगा ओ तेरी, मतलब सपने इतने बड़े बड़े जबकि मैच कभी जीते ना, मतलब सपने देखने में क्या हर्ज है, कोई नहीं देख लो, मैदान तो फतेह पर्थ स्कॉचर्स ही करेगा, पर्थ स्कॉचर्स तो ऐसे ही सोच रहे हैं। तो चलो हम भी एनालिसिस करते हैं और एनालिसिस करने के बाद देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, कौन सी टीम मजबूत निकलती है और कौन सी टीम ये मैच जीत सकती है। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना भाई साहब। आपको पता है कोई मैं हीरो हूँ, सेलिब्रिटी हूँ ना जी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। तो सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा।
मेरा सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा, आपका भाई हूं तो आपको ही करना पड़ेगा। और क्या ही करना, क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना यार, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो फ़ायदे में मज़े में। तो आप भाई साहब किस चीज़ का इंतजार कर रहे हो? नारियल फोड़ के शुभ मुहूर्त निकालो क्या? अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना तो मेरा टेलीग्राम फटाफट ज्वाइन कर लो। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो मैच है ना सैटरडे 28 जनवरी इंडिया टाइम अनुसार 1:45 पीएम यानी दोपहर से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। यह मुकाबला खेला जाएगा Perth Stadium पर्थ में। पर्थ बोलेगा या मेरे घर पे मैच हो रहा है। और भाई लोग यहाँ के मैदान पे इससे पहले टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 28 मैच खेला गया, जिसमें से 15 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड और 13 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। अगर देखें तो चेज और डिफेंड की जो कहानी है दोनों बराबरी की नजर आ रही है ना। हाँ जी बराबरी पे है, एक दो मैचों में ज़्यादा डिफेंड हो गया लेकिन इतना चलता है। और एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 161 161 रन। टारगेट चेज की बात करें तो 153 153 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 169 एक सौ उनहत्तर प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 153 से 169 के बीच में स्कोर होगा। अभी समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेंज भी हो सकता और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना आपको थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ग्रॉस है, इसकी वजह से होता है कि जो तेज गेंदबाज होते हैं ना जो उनकी बॉल होती है न्यू बॉल से भाई साहब इधर उधर स्विंग करता है और थोड़ा एक्स्ट्रा बाउंस भी मिलता है, तो बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन 4 5 या 6 ओवर या 7 ओवर के बाद यहाँ का जो पिच होता है ना बैटिंग के लिए थोड़ा सा बेहतर हो जाता है, तो जो बॉल होता है बैट पे अच्छे से आता है। और यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है ना 63 से 81 मीटर की, मतलब बाउंड्री भी थोड़ी सी बड़ी है, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है ना उनको भी चौके छक्के लगाना इतना ज़्यादा आसान नहीं होता, वो भी एक आता दो या तीन विकेट निकाल ले जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो मैच होता है ना वो आपको थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 42 से 47 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 155 से 170 के बीच में देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पर दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो पर्थ स्कॉचर्स ने 27 मैच खेले, जिसमें से 17 मैच जीता, बस 10 मैच हारे, यानी जो पर्थ है ना अपने घर में मैचेस जल्दी से हारता नहीं है। सिडनी सिक्सर्स की बात करें 4 मैच खेला, बस एक जीते 3 हारे, जो इनकी दुर्दशा है इस मैदान पे तो भाई साहब खराब है। और दोस्तों मजे की बात यह है कि ये जो चारों मैच है ना सिडनी सिक्सर्स ने पर्थ स्कॉचर्स से खेले, यानी जो सिडनी सिक्सर की टीम है वो पर्थ के घर में जाती है और पर्थ से पिट पटा के चली आती है, इनको मैचेस नहीं हरा पाती। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पर आज के मैच में क्या होगा? क्या जो पर्थ स्कॉचर्स का जो रिकॉर्ड है सिडनी थंडर के सामने यहाँ के मैदान पे जबरदस्त उसको और भी मजबूत करेंगे, या फिर जो सिडनी सिक्सर्स है वो बोलेगा भाई साहब जो आंकड़े होते हैं ना वो टूटने के लिए बनते हैं, तो जो आज का रिकॉर्ड है हम उसे अपने नाम पे करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Perth Scorchers की, जिन्होंने अपने चौदह मैच में से ग्यारह मैच जीते, तीन मैच हारा, 22 पॉइंट्स के साथ यहाँ पे पहुंचे, नंबर वन टीम बन के पहुंचे। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें तो कैमरून बेनक्रॉफ्ट और स्टीव स्केंजी ये दोनों ओपन करने आते हैं, तो ये कभी अच्छी शुरुआत करते हैं, कभी अच्छी शुरुआत नहीं करते, मतलब लगातार सभी मैचों में बढ़िया शुरुआत नहीं कर पाए। लेकिन तीसरे नंबर पर आते जॉश इंग्लिस, सॉरी तीसरे नंबर पे आते हैं एरोन हार्डी, चौथे नंबर पे आते हैं जॉश इंग्लिस और पांचवें नंबर पे आते हैं एश्टन टर्नर कप्तान। ये तीनों कहते हैं शुरुआत कैसी भी हो, हमें क्या मतलब है, हम तो आएंगे, छाएंगे, खड़े भी रहेंगे, चौके छक्के मारेंगे, रन बनाएंगे, तेजी के साथ रन बनाएंगे, जिसको जो करना है कर लो। और भाई साहब पूरे टूर्नामेंट में यही किया, ये तीनों बैट्समैन आते हैं, लंगर डाल के खड़े हो जाते हैं, ये तो ना आउट होते हैं और तेजी के साथ रन बनाते रहते हैं। तो जो इनकी बल्लेबाजी है भाई साहब ना, वो काफ़ी ज़्यादा सॉलिड चल रही है, खास करके जो मिडिल ऑर्डर है उनके। बाकी हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें तो जो जैसन ब्रांडॉफ है ना, हमेशा न्यू बॉल से विकेट चटकाते हैं। और कहीं दोस्तों अगर यहाँ पे जे रिचर्डसन फिट हो गए तो इनकी गेंदबाजी जो है ना और भी ज़्यादा खतरनाक लगती है, क्योंकि जो एंड्रू टाई है ना लगातार सभी मैचों में विकेट निकाल रहे हैं और बीबीएल दो हज़ार बाईस तेईस के सबसे हाईएस्ट विकेट टेकर हो गए। तो जिसकी टीम में हाईएस्ट विकेट टेकर हो उसकी टीम तो मैचेस जीतनी है। पीटर हर्जोग्लू की बात करें, मिडिल ऑर्डर में आते किफायती रहते, विकेट निकालते। एस्टन एगार की बात करें, ये तो और भी ज़्यादा कंजूस गेंदबाज है, ये भी कंजूस रहते हैं और सभी मैचों में विकेट निकालते हैं। तो जो इनकी गेंदबाजी और बल्लेबाजी है बिल्कुल सुपर स्टार है। वहीं दोस्तों सिडनी सिक्सर्स की बात करें तो इन्होंने भी चौदह मैच खेला लेकिन जीते दस, एक मैच नो रिजल्ट था, तीन मैच हार गए। ये ट्वेंटी पॉइंट्स के साथ यहाँ पे पहुंचे, दूसरे नंबर की टीम बनी। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें, जब से स्टीवन स्मिथ आए हैं ना, वन मैन आर्मी की तरह खेल रहा भाई साहब। स्टीवन स्मिथ का पता नहीं किस चीज़ का गुस्सा है, पता नहीं कितने रनों की भूख है। दो शतक, चार मैच के लिए दो शतक लगा दिया, एक में तीस पैंतीस बनाए, एक में सिक्सटी सिक्स बनाए। भाई साहब बल्लेबाज है कि खब्बू है भाई, रन पे रन मारे जा रहा है। हालांकि जोश फिलिप पे उतना अच्छा फॉर्म में नहीं है, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। कुर्तीस पैटरसन की बात करें तो उनकी भी उतनी अच्छी कहानी नहीं चल रही। वहीं बात करें अगर हम पे मोजेज हैनरिक्स की, तो हाँ ये ठीक ठाक है, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त नहीं कह सकते। लेकिन जॉर्डन सिल्क सभी मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे थे। मतलब अगर यहाँ पे देखें तो जब से स्टीवन स्मिथ आए हैं भाई साहब वन मैन आर्मी की तरह खेल रहे हैं और अपनी टीम को आगे लेके जा रहे हैं। बाकी अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो जो इनकी गेंदबाजी है ना वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, क्योंकि जैक्सन बर्ड और बेन डॉरेसस काफ़ी बढ़िया शुरुआत करते हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त शुरुआत करते हैं, किफ़ायती भी रहते हैं, विकेट निकालते हैं। मिडिल ओवर की बात करें, सीन एबॉट आते हैं, हेडन कर आते हैं, जो ये हम इनको कह सकते हैं टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट गेंदबाजी, हमेशा बढ़िया गेंदबाजी करके देते हैं सिडनी सिक्सर्स को और विकेट भी निकालते रहते हैं। बाकी हम इनके स्पिनर्स की बात करें तो चाहे इजहारुल हक नावीद खेलें, ये भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, सीन एबॉट खेलें, स्टीव ओ'कॉफी खेले, ये भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, टॉड मर्फी खेले, ये भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। तो जो इनकी गेंदबाजी है कमाल की है, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक है, बस एक आधा दो बल्लेबाज अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो Perth Scorchers ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। मतलब ये करें हम तो चैंपियन हैं और चैंपियन की तरह ही खेलेंगे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 171, 171 रनों का, जो कि काफी ज्यादा जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 7.17, 7.17 जो गेंदबाजी एवरेज होता है भाई साहब, ये जबरदस्त नहीं होता, खतरनाक होता है। तभी तो ये लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। सिडनी सिक्सर्स की बात करें तो ये कहने बेटे हम तुम्हारे से कम है कि हमने लास्ट के सिक्स मैच में सारे जीत डाले, एक भी मैच ना हारा। और इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 169, एक सौ उनहत्तर रनों का है, जो कि जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 7.74, ये भी जबरदस्त होता था। मतलब सिडनी सिक्सर्स की भी जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी है ना, काफी ज्यादा बेहतर चल रही है, तभी तो ये भी लास्ट के सिक्स मैच में सारे मैच जीत डाले, एक भी मैच ना हारा। तो अगर हम यहाँ पे कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में जो सिडनी सिक्सर्स की टीम है इन्ना सा Perth Scorchers से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एंड गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो मामला है ना बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम इन दोनों टीमों की चेज और डिफेंड की बात करें, एक दूसरे के सामने कौन चेज करने में बेहतर है, कौन डिफेंड करने में बेहतर है, तो Perth Scorchers को तेरह मैच में चेज करने का मौका मिला, आठ में कर लिया, पांच में न कर पाए। किसके? सिडनी सिक्सर्स के सामने। तो यानी जो पर्थ की टीम है ना जबरदस्त तरीके से चेज करती है सिडनी सिक्सर्स के सामने। और सिडनी सिक्सर्स को भी तेरह ही मैच में चेज करने का मौका मिला, लेकिन इन्होंने पांच मैच में कर लिया, आठ मैच में ना कर पाए। यानी जो सिडनी सिक्सर्स की टीम है ना ये सही तरीके से चेज नहीं कर पाती किसके? Perth Scorchers के सामने। Perth Scorchers ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया सिडनी सिक्सर्स के सामने 177, 177 रन, और सिडनी सिक्सर्स ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया Perth Scorchers के सामने 167, एक सौ सड़सठ रन। डिफेंड की बात करें तो Perth Scorchers को तेरह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, आठ में कर लिया, पांच में ना कर पाई। यानी जो Perth Scorchers की टीम है ना जबरदस्त तरीके से डिफेंड करती है सिडनी सिक्सर्स के सामने। और सिडनी सिक्सर्स को तेरह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, पांच में कर लिया, आठ में ना कर पाई। यानी जो सिडनी सिक्सर्स की टीम है ना पर्थ के सामने सही तरीके से डिफेंड भी ना कर पाती। तो Perth Scorchers ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया सिडनी सिक्सर्स के सामने 135, 135 रन, और सिडनी सिक्सर्स ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया Perth Scorchers के सामने 151, एक सौ इक्यावन रन। तो भाई लोग जो बिग बैश लीग 2022 एंड 23 का जो क्वालिफायर मैच खेला जाएगा, हमने तो इसकी सारी एनालिसिस कर डाली, अभी वही जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, आखिर कौन सी ऐसी टीम है जो आज का मैच अपने नाम पे कर सकती है। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपका जो भाई है ना कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं है और आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करता है। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा ना जी, कोई भी ना आएगा। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, इतना तो कर ही सकते हैं ना। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियम अनुसार अगर हम इस मैच की बात करते हैं, जो मैच है ना वो 50-50 है, 50 Perth Scorchers and 50 Sydney Sixers. लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना टीम सिडनी सिक्सर्स अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से जो मैच है सिडनी सिक्सर्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे टेलीग्राम पे मिलेगी। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में है, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें।
तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.